हे फ्रेंड्स, समर्स करीब करीब आ ही चुकी है बस। तो गाइज समर्स में हम सभी sahjan का इंटेक बड़े ही इंटरेस्ट से करते हैं। sahjan की सब्जी बनती है, sahjan की जो साग होती है उसको भी हम लोग सेवन करते हैं, राइट गाइज। तो फ्रेंड्स ये एक ऐसी हरी सब्जी है जो बाजार में चारों ओर बिकती है, पर बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं फ्रेंड्स जो कि sahjan या sahjan की पत्तियों को देखकर भी अनदेखा कर देते हैं। फ्रेंड्स क्या आप जानते हैं जो लोग कुपोषण से पीड़ित होते हैं उनके लिए sahjan के फूल, फली यानी कि Drumstick जो होती है और उसके पत्तों में इतने पोषक तत्व होते हैं कि वो चीज़ें उनके लिए एक वरदान से कम नहीं होती है। फ्रेंड्स फ्रेंड्स sahjan के बीज से तेल निकाला जाता है और छाल, पत्ती, गोंद, जड़ जो भी एक्सेट्रा चीज़ें हैं उनसे आयुर्वेदिक दवाएं बनती हैं। sahjan कई बीमारियों को दूर करती है और आपकी बॉडी के हर पार्ट्स को मजबूती देती है क्योंकि इनमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स भरे हुए होते हैं। तो चलिए गाइस जानते हैं आज की इस वीडियो में कि sahjan के कौन-कौन से बेनिफिट्स होते हैं और कौन-कौन सी शारीरिक दिक्कतों में आप sahjan को यूज़ कर सकते हैं। Hey all my lovely viewers, कैसे हो आप सब। मैं हूं शबनम और एक बार फिर से इस्तकबाल करती हूं आप सबका हमारी फैमिली फूड्स बेनिफिट्स पर। तो फ्रेंड्स सबसे पहली जो चीज़ है वो ये कि sahjan में ओलिक एसिड भरपूर मात्रा में पाई जाती है जो कि एक टाइप का मोनोसैचुरेटेड फैट होता है गाइस, और ये आपके शरीर के लिए बहुत ही ज़रूरी होती है। इसके साथ ही इसमें विटामिन सी का जो लेवल है ये बहुत ज़्यादा होता है और आप जानते ही हैं कि विटामिन सी हमें कई रोगों से लड़ने में मदद करता है, हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। अगर किसी भी सीज़न में किसी भी रीज़न की वजह से आपकी नाक और कान बंद हो चुके हों तो आप sahjan को पानी में उबाल कर उस पानी का भाप लें। इससे जो जकड़न हो रही है, आपके नाक और कान बंद हो चुके हैं, इससे आपको निजात मिल जाएगी फ्रेंड्स। इसके साथ ही sahjan आपकी हड्डियों को मजबूत बनाता है क्योंकि इनमें कैल्शियम की मात्रा जो है वो बहुत ज़्यादा होती है, जिससे आपकी हड्डियां मजबूत बनती हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स इनमें आयरन, मैग्नीशियम और सीलियम होता है फ्रेंड्स। और सिर्फ यही नहीं फ्रेंड्स, sahjan सेक्सुअल पावर को भी बूस्ट करता है। इंडिया में पुराने वक्त से ही sahjan का यूज़ जो है ये सेक्सुअल पावर को बूस्ट करने के लिए किया जा रहा है। ऐसा इसलिए होता है फ्रेंड्स क्योंकि इनमें जिंक की मात्रा ज़्यादा होती है जो कि स्पर्म काउंट को बढ़ाता है और जिस वजह से सेक्सुअल पावर भी बूस्ट होती है। इसके साथ ही अगर प्रेगनेंसी में फीमेल्स sahjan का यूज़ कर रही हैं या sahjan के जूस का इंटेक करती हैं तो इससे डिलीवरी में होने वाली जो प्रॉब्लम्स होती हैं उससे राहत मिल सकती है और डिलीवरी के बाद भी माँ को तकलीफ कम होती है। साथ ही फ्रेंड्स sahjan की पत्तियों के साथ साथ sahjan की जो फली होती है वो भी विटामिन बी कॉम्प्लेक्स से भरी होती है। इनमें बहुत सारा विटामिन होता है जैसे कि विटामिन बी सिक्स होता है, नियासिन होता है, राइबोफ्लेविन होता है एंड फॉलिक एसिड भी होता है गाइस। इसके बेनिफिट्स यहीं पर ख़त्म नहीं होते गाइस, इसके साथ साथ ही ये आपकी एजिंग साइंस को भी कंट्रोल करता है। जी हाँ, sahjan में विटामिन ए होता है जो कि बहुत ही पुराने वक्त से ब्यूटी के लिए यूज़ किया जा रहा है। फ्रेंड्स अगर आप एजिंग साइंस को कंट्रोल करना चाहती हैं तो आप इस सब्जी को अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें, तो इससे आपकी एजिंग साइंस जो है वो कंट्रोल होगी, fine lines और wrinkles आपके जल्दी नहीं आएंगे स्किन में। इससे आंखों की रोशनी भी अच्छी होती है गाइज, ये भी एक एडिशनल बेनिफिट है।
और साथ ही ये आपके खून को भी डिटॉक्सीफाई करता है फ्रेंड। आप sahjan को सूप के रूप में भी पी सकते हैं, इससे आपकी शरीर जो है डिटॉक्स होती है, शरीर साफ होती है, आपका खून साफ होता है। इससे क्या होगा कि जब शरीर साफ रहेगा, आपकी खून साफ रहेगी, तो पिंपल्स, ब्राउन जैसी समस्याएं आपकी स्किन में होंगी नहीं, क्योंकि आपका खून ही अंदर से साफ रहेगा। तो गाइज़ ये थी आज की वीडियो एंड I hope कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। If so please do not forget to like, share and subscribe to my channel. ठीक है, जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उनको तहे दिल से शुक्रिया मेरी इस जर्नी में मुझे सपोर्ट करने के लिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इसी तरह के हेल्थ एंड ब्यूटी से रिलेटेड टॉपिक्स पर वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलना। So friends, till I do the next video, thanks for watching, keep supporting guys, stay healthy, stay blessed, bye bye, thank you.